दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
हैं।
अगली बड़ी खबर, अब विधानसभा के तर्ज पर पंचायत में होंगे सवाल जवाब, प्रतिनिधियों को लिखित उत्तर देंगे कार्यपालक पदाधिकारी, जाने प्रक्रिया। जी हाँ, लोकसभा में सांसद और विधानसभा में विधायक जिस तरह से सवाल करते हैं और संबंधित सरकार उसका उत्तर देती है, इसी तर्ज पर व्यवस्था सूबे के त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थानों में लागू की जाएगी।
या।
इसको लेकर पंचायती राज विभाग विस्तृत दिशा निर्देश तैयार कर रहा है। जल्द ही इसको लेकर आदेश जारी किया जाएगा। ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों को पंचायत की होने वाली बैठकों में उनके सवालों का जवाब दिया जाएगा। पंचायती राज के माध्यम से चल रही योजनाओं के संबंध में प्रतिनिधि सवाल करेंगे, जिसका लिखित में उत्तर उन्हें दिया जाएगा। पंचायत के प्रतिनिधि यह जान सकेंगे कि उनके यहाँ चल रही योजनाओं की क्या स्थिति है। अगर कोई लंबित योजना है तो उसके बारे में भी वे जान सकेंगे। इससे पदाधिकारियों पर कार्य को समय पर हर हाल में पूरा करने का एक दबाव भी बना रहेगा। और बिहार में अब कोरोना टीका से नहीं रहेगा कोई वंचित। 22 फरवरी से पंचायतों में सभा बुलाकर होगा टीकाकरण। जी हाँ, बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान को प्रभावी बनाने को लेकर 22 फरवरी को सभी पंचायतों में आम सभा आयोजित कर टीकाकरण किया जाएगा। इसके पूर्व 14 से 19 फरवरी के बीच सभी वार्डों में वार्ड वार आम सभा कर टीका लगेंगे। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने राज्य के सभी जिले के डीएम और सिविल सर्जन को इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किया है। साथ ही आपको बता दें कि राज्य में विभिन्न आयु वर्ग के व्यक्तियों को कोरोना टीका दिया जा रहा है। इसी क्रम में 15 से 18 वर्ष के किशोरों और टीके की दूसरी खुराक ले चुके व्यक्तियों को 9 मई या उनचालीस सप्ताह बाद बूस्टर डोज भी दिया जा रहा है। बड़ी खबर, सैलानियों के लिए राजगीर जू सफारी बनकर तैयार, गाड़ी में बैठकर पास जाकर करिए शेर और बाघ का दीदार। जी हाँ, देशी विदेशी सैलानियों को एक और बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है। एक सौ इक्यानवे दशमलव बारह हेक्टेयर में फैला राजगीर जू सफारी बनकर तैयार हो गया है। 16 फरवरी से इसकी शुरुआत हो सकती है। इसके बाद राजगीर के पर्यटन स्थल में एक और नया आयाम जुड़ जाएगा। यह जू सफारी सैलानियों के लिए रोमांच से भरा होगा। इसमें दर्शक शेर और बाघ को खुले में विचरण करते और दहाड़ मारते हुए बंद गाड़ी में बैठकर देख सकेंगे। आपको बता दें कि पटना जू से 35 जानवर राजगीर जू सफारी गए हैं। बंगाल और गुजरात जू से भी शेर और बाघ लाए गए हैं। जू सफारी पार्क को स्वर्णगिरी पर्वत और बेबारी गिरी पर्वत के बीच की घाटी वाले हिस्से में विकसित किया गया है। इसमें बहत्तर हेक्टेयर क्षेत्रफल का पुराना मृग विहार भी समाहित है।
बड़ी खबर, चारा घोटाले में लालू पर फैसला 15 फरवरी को। देश का पहला ऐसा मामला जिसमें स्कूटर बाइक पर हरियाणा से रांची तक ढोए गए साड़। जी हाँ, 950 करोड़ रुपए के देश के बहुचर्चित चारा घोटाला केस में से एक डोरंडा ट्रेजेडी के गबन के मामले में 15 फरवरी को सीबीआई की विशेष अदालत फैसला सुनाएगी। इस मामले में पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव भी आरोपी है। अब उस सबकी निगाहें कोर्ट के फैसले पर टिकी है कि इस केस में क्या होगा, क्या वे पांचवें केस भी लालू दोषी करार दिए जाएंगे या बरी हो जाएंगे। इससे पहले लालू को चार अन्य मामले में दोषी करार दिया जा चुका है। अब तक वह छह बार जेल भी जा चुके हैं। अभी दुमका ट्रेजेडी मामले में जमानत पर बाहर है। बड़ी खबर, 26 फरवरी से होगा इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन। छह सेंटर पर होगी मैट्रिक व इंटर की कॉपियों की जांच। हर मूल्यांकन केंद्र पर 100 से 250 शिक्षकों की नियुक्ति। जी हाँ, जल्द रिजल्ट जारी करने के मद्देनजर मैट्रिक परीक्षा की समाप्ति के दो दिन बाद इंटर की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन शुरू होगा। जिले में 26 फरवरी से 8 मार्च तक छह केंद्रों पर इंटर कॉपियों की जाँच होगी, जबकि मैट्रिक की कॉपियों की जाँच 5 से 17 मार्च तक छह केंद्रों पर ही होगी। जिला शिक्षा विभाग की ओर से भेजे गए प्रस्ताव को स्वीकृति देते हुए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने केंद्रों को सूची जारी की है। मूल्यांकन केंद्र पर कदाचार मुक्त व गुणवत्तापूर्ण जांच के लिए प्रशासनिक सहयोग लिया जाएगा। कॉपियों की जांच के लिए सुबह साढ़े नौ बजे से मूल्यांकन में योगदान देने वाले सभी कर्मियों की एंट्री अनिवार्य होगी। मूल्यांकन सुबह दस से शाम पाँच बजे तक होगा। जरूरत पड़ी तो इसके बाद भी दूसरी शिफ्ट में जांच कराई जा सकती है। हर मूल्यांकन केंद्र पर 100 से 250 शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में बनेगा भव्य विराट रामायण मंदिर। 270 फीट है ऊंचाई, सबसे बड़ा 33 फीट का शिवलिंग 2027 तक होगा तैयार। जी हाँ, पूर्वी चंपारण के चिकिया केसरिया के पास जानकीपुर में विराट रामायण मंदिर बन रहा है। यह बिहार का सबसे भव्य मंदिर होने के साथ ही देश के सबसे बड़े मंदिरों में एक होगा। मंदिर की खास बात यह है इसकी ऊंचाई, यह 270 फीट ऊंचा, 1080 फीट लंबा और 540 फीट चौड़ा होगा। वैशाली से 60 और पटना से 120 किलोमीटर दूर इस भव्य मंदिर को बनाने का कॉन्सेप्ट पटना के महावीर मंदिर के सचिव आचार्य किशोर कुणाल का है। किशोर कुणाल पूर्व आईपीएस है। उन्होंने महावीर मंदिर के साथ ही पटना में महावीर कैंसर संस्थान और महावीर आरोग्य संस्थान की स्थापना भी की है। अगली बड़ी खबर, बिहार में 4050 सामुदायिक हेल्थ ऑफिसर की होगी बहाली। जी हाँ, बिहार में 4050 सामुदायिक हेल्थ ऑफिसर की बहाली होगी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत इनकी बहाली होनी है। इससे राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुंचाने में सहायता मिलेगी। ये ग्रामीण क्षेत्रों में प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाने वाले स्वास्थ्य कर्मियों आशा का नेतृत्व करेंगे। स्वास्थ्य विभाग के स्वास्थ्य समिति द्वारा संविदा के आधार पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की गई है। 936 पद अनारक्षित है, जबकि चार सौ निन्यानवे पद अनारक्षित महिलाओं के लिए निर्धारित किए गए हैं। विभाग के अनुसार सभी सीएचओ की बहाली के लिए बीएससी, Post basic BSc nursing एवं जीएनएम योग्यता धारकों को अवसर दिया जाएगा। केंद्र या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान से प्राप्त डिग्री ही मान्य होगी। तीन मार्च तक ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। आवेदन के साथ ही अनारक्षित पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग उम्मीदवारों को पाँच सौ रुपये एवं बिहार निवासी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व महिला आवेदकों को ढाई सौ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में ऑनलाइन भुगतान करना होगा। जो सीएचओ के पद पर पहले से कार्यरत है, उन्हें पुनः आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। अगली बड़ी खबर, बिहार की पंचायतों के लिए होगी आठ हज़ार सड़सठ IT सहायकों की नियुक्तियाँ, ग्रामीणों को मिलेगी बड़ी सुविधाएँ। जी हाँ, ग्रामीणों को अब प्रखंडों का चक्कर नहीं लगाना होगा। शीघ्र ही उन्हें लोक सेवा केंद्रों के ज़रिए पंचायतों में जाति, आवासीय आय और आचरण प्रमाण पत्र मिलने लगेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पंचायतों के लिए एक एक लेखपाल एवं IT सहायकों की नियुक्तियाँ होगी। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने यह जानकारी दी है। वह भाजपा प्रदेश मुख्यालय में पंचायती राज विभाग में एक वर्ष के कार्यालय की उपलब्धियाँ गिना रहे थे। बड़ी खबर, सीबीएसई टर्म टू की पहले कोरोना टीका के दोनों डोज की देनी होगी जानकारी। जी हाँ, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के टर्म टू के पहले सभी बोर्ड परीक्षार्थियों को कोरोना टीका लेना अनिवार्य कर दिया गया है। टीका लेने के बाद परीक्षा के पहले इसकी जानकारी सीबीएसई को देनी है, क्योंकि टर्म टू के पहले बोर्ड द्वारा सभी स्कूलों से इसकी जानकारी मांगी जाएगी। इसके लिए बोर्ड द्वारा एक फॉर्मेट तैयार किया जा रहा है। इसमें दसवीं और बारहवीं के सभी परीक्षार्थियों के टीका लेने की जानकारी देनी होगी। इसमें छात्र के रोल नंबर के साथ ही उनके टीका लेने की तिथि भी देनी होगी। ज्ञात हो कि कोरोना संक्रमण से बोर्ड परीक्षार्थियों का बचाव हो, इसके लिए 18 साल तक के बच्चों को कोरोना टीका लगवाना है। इसमें नौवीं से बारहवीं तक के ज्यादातर बच्चे शामिल है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बच्चों को गोद लेना अब होगा आसान, बदल गए हैं नियम, सिर्फ करना होगा ये काम। जी हाँ, बच्चों को गोद लेना आसान हो गया है। माता पिता को अब कोर्ट के कर नहीं लगाने पड़ेंगे। न्यायालय की प्रक्रिया और इंतजार से छुटकारा मिल गया है। बता दें कि किशोर न्याय अधिनियम 2021 में कोर्ट के बदले अब डीएम को बच्चों को गोद देने का अधिकार दे दिया गया है। जानकारी हो कि कोरोना काल में कोर्ट से अनुमति नहीं मिलने पर कई बच्चों को गोद नहीं दिया जा सका है। बता दें, साल 2019 तक 250 से अधिक बच्चों को गोद दिया गया था। कोरोना काल में बच्चों को गोद देने की संख्या 100 तक ही सिमट रह गई है। इससे विशेष दत्तक ग्रहण संस्थानों में अनाथ बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है। इस संबंध में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा राज्यों को नियम बनाने के लिए प्रक्रिया की जा रही है। बड़ी खबर, बिहार में बीमार पशुओं के इलाज के लिए एक फोन काफी, गांव तक पहुंच जाएगा पशु अस्पताल। जी हां, पशु पालकों को अब पशु अस्पताल की दौड़ नहीं लगानी होगी। एक फोन कॉल पर सुदूर गांवों में उनके दरवाजे पर ही पशुओं का इलाज हो सकेगा। इसके लिए मोबाइल पशु चिकित्सा क्लिनिक चलाए जाएंगे। आपको बता दें कि राज्य में 307 मोबाइल वेटरनरी सर्विस यूनिट जिलावार संचालित की जाएंगे। संचालन आदि का मसौदा तैयार है। इसे सरकार की मंजूरी मिलते ही आउटसोर्स पर स्टाफ की नियुक्ति कर दी जाएगी।
बड़ी खबर, बिहार में खादी, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट्स के ब्रांड एम्बेसडर बनेंगे बीजेपी सांसद मनोज तिवारी, बैठक में बनी सहमति। जी हाँ, बिहार के खादी, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट्स को प्रोत्साहित करने में जुटे बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन के नेतृत्व में राज्य के इस पारंपरिक उद्योगों को एक बड़ी कामयाबी मिली है। भोजपुरी सिंगर और स्टार मनोज तिवारी बिहार के खादी, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट के ब्रांड एम्बेसडर बनकर इसे देश दुनिया में प्रोत्साहित करेंगे। शनिवार को उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन, उद्योग विभाग के वरिष्ठ अधिकारी और भोजपुरी कलाकार व सांसद मनोज तिवारी के बीच बैठक में इस पर सहमति बनी है। बिहार में नौ नए सैनिक स्कूल खुलेंगे। देश भर में पीपीडी मोड के तहत 100 स्कूल खोलने की तैयारी। जी हाँ, बिहार में एजुकेशन सेक्टर को लेकर एक अच्छी खबर है। राज्य के अंदर नौ सैनिक स्कूल खोलने की तैयारी हो रही है। यह नए सैनिक स्कूल पीपीडी मोड में खोले जाएंगे। दरअसल केंद्र सरकार ने देश भर में 100 सैनिक स्कूल खोलने का फैसला किया है। यह सभी राज्य सरकार या प्राइवेट सेक्टर के साथ पीपीडी मोड में खोले जाएंगे। कुछ स्कूलों को एनजीओ के साथ करार कर भी संचालित किया जाएगा। आपको बता दें कि बिहार में सैनिक स्कूल खोलने के लिए कुल पंद्रह आवेदन मिले हैं। इनमें से नौ को सही पाया गया। अगली बड़ी खबर, 15 फरवरी को बिहार बचाओ मार्च करेंगे चिराग पासवान, राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की करेंगे मांग। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान कल अपनी मां रीना पासवान के साथ पटना पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि 15 फरवरी को उनकी पार्टी की तरफ से राज्य सरकार के नीतियों के खिलाफ आक्रोश मार्च का आयोजन किया जाएगा। इसमें उनके परिवार के लोग भी साथ रहेंगे। चिराग ने कहा कि यदि मार्च के दौरान पहले लाठी चलेगी तो वह चिराग पासवान अपने सर पर लेगा। उन्होंने कहा कि ना ही मैं लाठी खाने से डरता हूं और ना ही मुझे पानी की बजोदर से डर लगता है। हालांकि चिराग ने कहा कि मुख्यमंत्री ने पहले ही सारी शक्तियों का प्रयोग कर चुके हैं। उन्होंने मेरे परिवार को तोड़ दिया है, मुझे ही मेरी पार्टी से अलग कर दिया है। उन्होंने कहा कि मेरे पिता भी दो बार बिहार बचाओ यात्रा पर निकले थे। दोनों बार उन्होंने बिहार सरकार की नीतियों के खिलाफ संघर्ष किया था। उन्हीं के नक्शे कदम पर बिहार बचाओ मार्च का आयोजन किया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, इग्नू ने दिसंबर की सत्रांत परीक्षा की तारीख की जारी, कोरोना के कारण किया गया था स्थगित, अब 4 मार्च से 9 अप्रैल तक किया जाएगा आयोजित। जी हाँ, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की दिसंबर 2021 की सत्रांत परीक्षा दिनांक 6 जनवरी 2021 को जारी अधिसूचना के आलोक में कोरोना महामारी के बढ़ते संक्रमण एवं देश के कई भागों में लगे रात्रिकालीन कर्फ्यू के मद्देनजर स्थगित कर दी गई थी। इग्नू की उक्त परीक्षा दिनांक 4 मार्च से 9 अप्रैल तक आयोजित की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिसूचना के आलोक में परीक्षा के आयोजन से संबंधित अंतिम डेट शीट शीघ्र ही इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी एवं हॉल टिकट भी परीक्षा आरंभ होने से प्रस्तावित तिथि से एक सप्ताह पूर्व अपलोड कर दी जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और आपके जिले में ठंड कितनी ज्यादा है, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।